आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो, तुम्हारा आज का प्रश्न है कि माखन एवं पनीरमें किसका कैलोरी मान अधिक है? ठीक, तो कैलोरी मान क्या होता है सबसे पहले हम ये जानेंगे। तो कैलोरी मान का मतलब यह होता है कि किसी भी सामग्री को एक निश्चित माप में लेने पर, ठीक, वह कितना कैलोरी ऊर्जा हमें प्रदान करता है। ठीक, तो यहाँ पे हमें बताना है कि अगर माखन और पनीर दोनों को एक निश्चित मात्रा में हम लें तो कौन अधिक ऊर्जा हमें प्रदान करेगा। ठीक, तो यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले माखन को। ठीक, अगर हम माने कि 100 ग्राम, हम 100 ग्राम में ही मानते हैं तो यहाँ लिखेंगे 100 ग्राम माखन लेने पर यह हमें 717 कैलोरी प्रदान कराता है, कैलोरी ऊर्जा हमें प्रदान करता है। जबकि 100 ग्राम पनीर खाने पर या पनीर ग्रहण करने पर हमें कितना ऊर्जा मिलता है? केवल तीन सौ उनचास कैलोरी, ठीक, कैलोरी ऊर्जा में प्रदान होती है। ठीक, तो calorific value किसकी अधिक होगी? माखन की। ठीक, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि माखन की calorific value मतलब कैलोरी मान क्या होगी? अधिक होगी किससे? पनीर से। तो ये हमारा उत्तर था। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।